Hello everyone, good morning to all. मैं Priyesh Pareek स्वागत करता हूं आप सभी का मदर्स एजुकेशन आपके ऑनलाइन करंट अफेयर क्लासरूम में। आज की डेट है 18 october और कुछ न्यूज़ हैं, पहले हम देख लेते हैं, उसके बाद हम अपनी क्लास का लेक्चर स्टार्ट करेंगे विद the first question. तो देखिए, आज की पहली न्यूज़ आ रही है, जो न्यूज़ है, एक तो न्यूज़ आ रही है कि रिसेंटली क्या हुआ है, इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस हुआ है, ठीक है, मतलब अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन। बौद्ध सम्मेलन क्यों हुआ है? रिसेंटली you have, आपको पता है कि रिसेंटली क्या हुआ है, 5 भाषाओं को दिया गया है status of classical language under the Indian constitution. कौन कौन सी है? पाली, प्राकृत, असमी, बंगाली, ठीक है, बंगाली भाषा है, तो इनको दिया गया है। तो ये हुआ है विज्ञान भवन नई दिल्ली के अंदर। कहाँ पर हुआ है? तो विज्ञान भवन न्यू दिल्ली। तो भारत के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी भी यहाँ पर इस सम्मेलन के अंदर गए हैं। अगर हम हमारे काम की बात करें तो यहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना ये बनती है कि बुद्धिस्ट लिटरेचर कौन कौन से, जैसे कि तीन पिटक जिन्हें थ्री बास्केट बोलते हैं, थ्री बास्केट, जैसे कि जिसमें क्या आते हैं अभिधम्म पिटक, विनय पिटक, सुत्त पिटक। इसके अलावा जो भगवान बुद्ध की, महात्मा बुद्ध की जो टीचिंग शिक्षा है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और उनके त्रिरत्न कौन से हैं, सवाल बनने की संभावना यहाँ से बनेगी। क्यों? क्योंकि पाली भाषा को क्या कर दिया गया है, the Pali language has been ascribed as the classical language under the Indian Constitution recently along with the 4 other languages. तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम बात करें कुछ तीन पिटक की, तो देखिए बुद्धिस्ट काउंसिल हुई थी, यानी बौद्ध समितियां हुई, बौद्ध संगोष्ठियां समिति कह लीजिए आप। तो उसमें क्या होता है, तीन पिटक यानी इसे बोलते हैं विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। पिटक मतलब क्या है, एक तरह के इसके अंदर कोड्स लिखे गए हैं बुक्स के, क्योंकि भगवान बुद्ध के टीचिंग्स भी हैं। और तो पहले हम बात करें विनय पिटक, ये लिखा गया था पहली बौद्ध समिति के अंदर। It was written in the first Buddhist council in the year 483 BC। Clear? तो विनय पिटक के अंदर क्या है, देखिए, it contains the code of conduct, यानी किस प्रकार से Buddhist monk, code of conduct for Buddhist monks, यानी जो बौद्ध साधु हैं वो किस प्रकार से अपना आचरण करेंगे वो लिखा गया है विनय पिटक के अंदर। फिर आता है सुत्त पिटक। देखिए सुत्त का मतलब यहाँ पर क्या है, संस्कृत वर्ड है सूत्र। सूत्र मीन्स ऐसे कुछ कंपोजिशन। इसके बारे में इसमें सुत्त पिटक के अंदर लिखा गया है कि भगवान बुद्ध की जो टीचिंग्स है, Teachings of Buddha, Mahatma Buddha की जो भी शिक्षाएं हैं वो लिखी गई हैं सुत्त पिटक के अंदर। देखिए विनय पिटक की रचना की है उपाली के द्वारा, ठीक है, ये लिखी है उपाली ने, और सुत्त पिटक लिखा है आनंद ने। ये कौन थे? They were the disciples of the Lord Buddha, right. अब हम बात करें तीसरा एक अंतिम कोड है जिसे कहते हैं अभिधम्म पिटक। अभिधम्म पिटक, इसमें क्या है, देखिए इसमें भगवान बुद्ध को जब एनलाइटनमेंट हुआ उसके बाद इन्होंने कुछ अपनी शिक्षाएं दी, तो कोर पार्ट हम बोले ना तो इसके अंदर बुद्धिस्ट लिटरेचर की फिलोसॉफी है, यानी उसका दर्शन शास्त्र में देखने को मिलता है इन दी अभिधम्म पिटक। फिलोसॉफी देखने को मिलती है हमें अभिधम्म पिटक के अंदर। हमारे लिए काम की बात ये, इंटरनेशनल बुद्धिस्ट कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई? विज्ञान भवन नई दिल्ली के अंदर रिसेंटली, और इसमें प्रधानमंत्री मोदी जी भी गए। और ये हमारे लिए इसलिए भी इंपॉर्टेंट है because the Pali language has been given, Pali along with the Prakrit and Assamese language has been given the classical language status recently. तीन पिटक हमारे, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। ये आपकी ब्रीफली बात है, इसके ऊपर एमसीक्यूज हम आगे वाली अगली क्लास के अंदर सोल्व कर लेंगे, तो उसके बारे में आप बेफिक्र रहिए। एक न्यूज आ रही है कि भाई हरियाणा के नए सीएम कौन बने, तो मिस्टर नायब सिंह सैनी है, वो दूसरी बार हरियाणा के सीएम बने। और तीसरी न्यूज हमारे लिए काम की है एनएसजी के बारे में, national security guard. National security guard ये क्यों पढ़ रहे हैं हम? ये इसका शॉर्ट नाम है एनएसजी। देखिए इसको पढ़ने की वजह क्या है, रिसेंटली एनएसजी का एक रेजिंग डे मनाया गया है, यानी जब इसका गठन हुआ था। ये कब मनाते हैं? 16 october को। आज 18 अक्टूबर है और 2 दिन पहले ही हमने एनएसजी का रेजिंग डे सेलिब्रेट किया है। हमारे लिए काम की बात क्या है यहाँ से? हमारे लिए काम की बात एक तो ये है कि ये क्यों बना एनएसजी, तो नेशनल सिक्योरिटी गार्ड जो हमारा एक zero error task oriented force है। क्या है? Zero error task oriented force. इन्हें दूसरा नाम है ब्लैक कैट कमांडोज कहते हैं। क्या कहते हैं? देखिए यूनिफॉर्म भी किस प्रकार की है, ब्लैक कलर में, तो ब्लैक कैट।
ये इतनी काम की बात है। इसे बनाया कब गया था? तो 1984 के अंदर क्या होता है, ऑपरेशन ब्लू स्टार रन करती है government of India under the Indian army. क्यों? क्योंकि होता क्या है कि अमृतसर के अंदर जो स्वर्ण मंदिर है वहां पर कुछ रिलीजियस जो एग्रेसिव ग्रुप्स हैं, रिलीजियस मिलिटेंट्स हैं, उन्होंने इस पर ऑक्यूपाई कर लिया था। उसे छुड़ाने के लिए सरकार ने क्या चलाया, ऑपरेशन ब्लू स्टार। अब उसके बाद हमें एक रिक्वायरमेंट महसूस हुई कि कहीं ना कहीं हमारे पास एक ऐसी फोर्स होनी चाहिए जो बिल्कुल टास्क ओरिएंटेड हो। फिर हमने बनाया नेशनल सिक्योरिटी गार्ड। इसकी हम बात करें हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तो हेडक्वार्टर है मानेसर के अंदर। क्लियर? I hope यहाँ तक आपको बिल्कुल इजी लग रहा होगा। अब हम बात करें कि इसमें दो तरह के ग्रुप होते हैं। पहला तो होता है स्पेशल एक्शन ग्रुप, दो पार्ट हैं इसके, स्पेशल एक्शन ग्रुप और सेकंड है स्पेशल रेंजर ग्रुप। ठीक है, और इसके चीफ कौन होते हैं? वो होते हैं हमारे एक वर्तमान में कौन है इसके, तो वो एक आईपीएस ऑफिसर हैं, उनकी हम बात कर लेंगे। तो दो पार्ट के अंदर होता है ये। पहला तो पार्ट इसका है स्पेशल एक्शन ग्रुप, दूसरा है स्पेशल रेंजर ग्रुप। क्लियर? तो जो एसएजी है इसमें क्या होता है, जो भी इसके फोर्स के सिपाही हैं या ऑफिसर्स हैं वो कहाँ से आते हैं, ये आते हैं एक्शन ग्रुप के अंदर आते हैं इंडियन आर्मी से। ठीक है, और जो स्पेशल रेंजर ग्रुप है इसमें कहाँ से आते हैं, हमारी जो पैरामिलिट्री फोर्स है, जो हमारी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स है उनसे आते हैं, और स्टेट पुलिस फोर्स से आते हैं स्पेशल रेंजर ग्रुप के अंदर। वही हम बात करें इसके डीजी की, तो वर्तमान में डीजी कौन है इसके, तो डीजी है बी श्रीनिवासन। कौन है? बी श्रीनिवासन है। और इसका मोटो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, इसका ध्येय वाक्य है, इसका ध्येय वाक्य है सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा। यानी सर्वत्र मतलब एवरीवेयर, सर्वोत्तम मीन्स टॉप नॉच या स्टेट ऑफ the art, सुरक्षा मीन्स सिक्योरिटी, यानी हर जगह पर हमें एक टॉप क्लास की सिक्योरिटी प्रोवाइड करनी इन the country. तो इसका मोटो रहा सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा। और इसके डीजी हैं वर्तमान में आईपीएस बी श्रीनिवासन जी। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? मानेसर के अंदर। कब बना? 16 october 1986 के अंदर। कब बना? 1986 में। क्लियर? दो पार्ट इसके, स्पेशल एक्शन ग्रुप और special ranger group. I hope यहाँ तक क्लियर होगा आपको।
चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं विद the first question, जो है यूरोपा क्लिपर मिशन के बारे में। यानी आपसे पूछा गया Europa Clipper mission was recently news which is launched by which space agency. यानी यूरोपा क्लिपर मिशन क्या है? देखिए यूरोपा जो दिख रहा है आपको, ये एक जुपिटर का यानी बृहस्पति का एक मून है। जिस प्रकार से पृथ्वी का मून क्या है, सैटेलाइट क्या है, चंद्रमा है, उसी प्रकार से जुपिटर के कुल 95 सैटेलाइट्स हैं, उसमें से एक है यूरोपा। ठीक है, यहाँ पर भेजा गया यूरोपा क्लिपर मिशन। अब आपको बताना ये किसने भेजा है, इसरो, जाक्सा यानी जापान की जो स्पेस एजेंसी है, नासा, और तीसरा है यूरोपियन स्पेस एजेंसी, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी। तो इसका राइट आंसर होगा नासा। नासा ने क्या हुआ, नासा ने क्या किया, फ्लोरिडा का जो कैनेडी स्पेस सेंटर है वहां से इसको लॉन्च किया है with the SpaceX Falcon Heavy rocket. ठीक है, तो Europa Clipper is the first mission, NASA का पहला मिशन है which is designed to study the Jupiter's moon Europa. Jupiter का जो मून है यूरोपा, उसको स्टडी करने के लिए भेजा जाएगा इसको। अब इसका बेसिक काम क्या होगा, to identify the scientific evidence the ingredients of the life sustainability are present at the Europa right now. मतलब क्या है कि क्या यूरोपा के अंदर, यूरोपा की सतह पर क्या पृथ्वी, यूरोपा की सतह पर क्या व्यक्ति रह सकते हैं, क्या ऐसे लाइफ को सस्टेन करने के लिए एनवायरनमेंट चाहिए, एटमॉस्फेयर चाहिए, वो पॉसिबल है या नहीं, ये पता लगाएगा Europa Clipper mission of NASA. Clear. अब ये लगभग कब पहुंचेगा, तो लगभग 5.5 साल तक पहुंचेगा ये, 5 साल 6 महीने करीब टाइम लगने वाला है इसको यूरोपा तक पहुंचने के लिए। लगभग 1.8 बिलियन माइल्स की दूरी है यहाँ से। कब लॉन्च हुआ है, तो रिसेंटली 14 october को हुआ है। किस रॉकेट से, तो स्पेस एक्स का फॉल्कन हेवी रॉकेट है, वहां से उससे हुआ है। और हुआ स्पेस स्टेशन कौन सा है, तो स्पेस स्टेशन हमारा, स्पेस सेंटर कौन सा है, JNF Kennedy space centre, जो कि यूएस के फ्लोरिडा के अंदर। ये हमारे लिए काम की बात है यहाँ से। अब कुछ बेसिक हम बात करें कि भेज क्यों रहे हैं। देखिए नासा ने पहली बार ऐसा ट्राई किया है कि क्या बियॉन्ड अर्थ, हमारे जो यूनिवर्स है, ब्रह्मांड है, उसमें कोई और भी प्लेनेट है जहां पर हम सर्वाइव कर सकते हैं। बस यही काम है इसका। The first dedicated mission of NASA to study the ocean world beyond the earth. यानी क्या यूरोपा पर ऐसा क्या हुआ था कि गैलीलियो के द्वारा बताया गया था कि इसके अंदर यहाँ पर हमें ओशन मिलता है बर्फ की सतह के नीचे। तो क्या ओशियन हमें मिलता है apart from the earth in any planet in the universe, ये पता लगाने के लिए किया गया है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव होगा to determine whether Europa has conditions that could support life. Life support करने के लिए क्या चाहिए होता है, एक तो चाहिए एनवायरनमेंट, उसमें गैसेज हो हमारे लिए, ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी हो, पानी चाहिए, जमीन चाहिए, यही तो चाहिए, बेसिक नीड ही होती है हमारी। इन्हीं का पता करने के लिए यूरोपा क्लिपर मिशन भेजा गया है। अब हम बात करें यूरोपा की, तो देखिए यूरोपा क्या है, कुल 95 सैटेलाइट्स हैं, 95 मून्स हैं। किसके, जुपिटर के, बृहस्पति के। बृहस्पति क्या है, ये पांचवा ग्रह है और देखा जाए सबसे लार्जेस्ट प्लेनेट है इन the universe, और इसे जोवियन प्लेनेट भी कहते हैं।
ये बना कैसे था? ऐसा कहते हैं कि जब सूर्य का निर्माण हुआ, सन बना, तो उसमें जो डस्ट पार्टिकल थे उनसे इकट्ठा होकर ये बना है जोवियन प्लेनेट या जुपिटर, ठीक है। अब इसमें पता लगाया जाएगा क्या लाइफ को सस्टेन करने के लिए ऐसी कंडीशंस हमारे पास हमें देखने को मिलती है यूरोपा पर या नहीं। नासा का जो गैलीलियो मिशन था 1990s में, उसके द्वारा शोकेस किया गया। भाई हम ये तो समझ में आ गया कि हम वहां जा रहे हैं, पर ऐसा क्या प्रमाण मिला, कब मिला कि नासा ने अटेम्प्ट किया है to identify the life sustaining evidences in the on the surface of Europa. तो उसका रीजन है नासा का गैलीलियो मिशन था, उसने बताया, उसके द्वारा फाइंडिंग्स आती हैं कि यूरोपा का जो आइस है, यूरोपा जो है सैटेलाइट, उसके ऊपर क्या बहुत सारी बड़ी मात्रा में आइस है और उसके नीचे सॉल्टी ओशन यानी एक खारे पानी का समुद्र देखने को मिलता है, जो कि पृथ्वी पर जो व्याप्त पानी है, जो अवेलेबल वाटर है, उससे भी कहीं ज्यादा बड़ा है, कई कई उसकी मात्रा कहीं ज्यादा गुनी है, ठीक है। ये बात है इसकी। अगर हम बात करें कि जुपिटर की, तो जुपिटर के 95 मून है देखा जाए तो, उसमें से चार इंपॉर्टेंट कौन से हैं? एक तो यूरोपा है, दूसरा गैनीमेड, तीसरा आयो, फोर्थ है कैलिस्टो। अगर आपसे पूछा जाए गैनीमेड, आयो, कैलिस्टो और यूरोपा किसके सैटेलाइट है, किसके मून है, तो क्या करेंगे आप? इसका आंसर होगा जुपिटर, ठीक है। अब ऐसा माना जाता है कि इसके अंदर आइस शीट के अंदर लगभग 10 से 15 मील, तो it is encased in an ice sheet estimated to be 10 miles to 15 और मोर, ठीक है। और ऐसे साइंटिस्ट तो ऐसा भी बोल रहे हैं कि इसके अंदर क्या है कि फ्रोजन जो क्रस्ट है इसके नीचे लगभग लगभग जो है 120 किलोमीटर या इससे अधिक का ओशियन मिलता है देखने को में। तो कहीं ना कहीं अगर ऐसा मिल जाता है कि ओशन है, तो हम ये पता लगा सकते हैं कि सोलर सिस्टम के अंदर हमारे पास और भी प्लेनेट है जहां पर लाइफ को सस्टेन कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं ह्यूमन जो हमारा एक एडवांसमेंट है स्पेस सेक्टर में, उसको भी ये एक्सेल करने वाला है, उसमें भी हमारे लिए एक होपफुल रहेगा। अगली न्यूज आ रही है, the first ever international festival on Indian dance being held in, यानी पहली बार ऐसा हो रहा है भारत में कि प्रथम अंतरराष्ट्रीय महोत्सव कहाँ आयोजित हो रहा है भारतीय नृत्य पर, यानी जो इंडियन डांसेस है हमारे, उस पर पहला अंतरराष्ट्रीय महोत्सव कहाँ आयोजित हो रहा है। तो पहला ऑप्शन है वाराणसी, दूसरा उज्जैन, तीसरा चेन्नई, फोर्थ नई दिल्ली। तो देखिए तीनों हमारे कल्चरल सेंटर है, बट राइट आंसर होगा नई दिल्ली। नई दिल्ली के अंदर हो रहा है ये हमारा पहला international festival on Indian dances. और भारत के प्रधानमंत्री जी हैं वो भी इस सम्मेलन में गए हैं और उन्होंने कहा है फेस्टिवल में कि जो इंडिया के डांसेस हैं वो काफी महत्वपूर्ण भी हैं और ये हमारी कल्चर का, इंडिया की कल्चरल आइडेंटिटी यानी सांस्कृतिक पहचान का एक अभिन्न अंग है। जिस प्रकार से हमारे क्लासिकल सॉन्ग है, क्लासिकल म्यूजिक है, उसी प्रकार से क्लासिकल डांस भी है, जो कि हमारी कल्चरल आइडेंटिटी को इंश्योर या सिक्योर प्रिजर्व करते हैं। इस प्रकार से देखें तो संगीत नाटक अकादमी नई दिल्ली में वो इसे ऑर्गेनाइज कर रही है international festival on Indian dance, यानी अंतर्राष्ट्रीय भारतीय नृत्य महोत्सव इसका कहा जाए। और ये हो रहा है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर संगीत नाटक अकादमी के द्वारा। क्लियर।
अच्छा, मोदी जी के द्वारा कुछ बातें बोली गई प्रधानमंत्री जी के द्वारा। उन्होंने कहा है कि भारत में अगर देखा जाए तो earliest scripture dedicated to the Indian dances, यानी परफॉर्मिंग आर्ट्स, यानी ललित कलाएं हैं, उनके संबंध में अगर पहली बार किसी ने कुछ लिखा है, पुस्तक लिखी है, तो वो है भारत के रहे हैं भरत मुनि। भरत मुनि के द्वारा किताब लिखी गई, नाट्यशास्त्र कहते हैं, उस किताब का नाम नाट्यशास्त्र है, ठीक है। 6 दिन का फेस्टिवल है जो संगीत नाटक अकादमी कर रही है under the ministry of culture and tourism. देखिए जो पिछली बार मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के मिनिस्टर थे वो गजेंद्र सिंह शेखावत जी थे, इस बार उनको मिला है कल्चर एंड टूरिज्म मिनिस्ट्री, यानी संस्कृति एवं पर्यटन मंत्रालय किसके अधीन है, तो गजेंद्र सिंह शेखावत जी के, जो कि राजस्थान से बिलोंग करते हैं। वहीं थोड़ी सी ब्रीफ में बात करते हैं कि भारत में क्लासिकल डांसेस कौन कौन से हैं। तो पहले हम बात करें भरतनाट्यम तमिलनाडु में, मणिपुरी डांस मणिपुर का है। तीसरा कथक जो कि नॉर्थ इंडिया के अंदर मेनली परफॉर्म होता है, स्पेसिफिकली उत्तर प्रदेश के अंदर, फिर राजस्थान है, मध्य प्रदेश, दिल्ली के। फोर्थ ओडिसी डांस, ओडिसी ओडिशा के अंदर नाम से पता लग रहा होगा, दूसरा कथकली, कथकली और मोहिनीअट्टम ये दोनों केरल में होते हैं। केरल के दो डांस हैं, मोहिनीअट्टम और कथकली। कथक तो है नॉर्थ इंडिया का और कथकली है केरला का। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश के अंदर, सत्रीय डांस जो कि आसाम का है, और छऊ डांस, छऊ नृत्य क्या है, ये बिलोंग करता है हमारे ईस्टर्न इंडिया को। स्पेसिफिकली हम बात करें स्टेट कौन कौन से हैं, तो उड़ीसा, झारखंड और पश्चिम बंगाल, ये कुछ अलग अलग राज्य हैं जो कि छऊ डांस के लिए प्रसिद्ध हैं। अगला सवाल आपके लिए, which of the following is an example of fiat money. आपको बताना ये सवाल इकोनॉमी का है कि फिएट मनी का उदाहरण निम्नलिखित में से कौन सा है। चार ऑप्शन है, बिटकॉइन, पेपर करेंसी, गोल्ड और एक है शेयर। शेयर सभी का नाम जानते हो, बिटकॉइन क्या हमारा एक ये क्रिप्टो करेंसी है, क्रिप्टो कागजी मुद्रा मतलब हमारे जो करेंसी नोट्स हैं, हम जो देखते रहते हैं कि 100 रुपए का, 10 रुपए का नोट है, 1000 रुपए का नोट है, ठीक है, 2000 का नोट है। शेयर की हम बात करें तो ये आप सभी जानते हैं इसका संबंध है शेयर मार्केट से, शेयर होल्डिंग से, इक्विटी से है, जो कि जिसकी ट्रेडिंग होती है। फोर्थ गोल्ड है। देखिए राइट आंसर ना तो शेयर है, ना गोल्ड है, ना बिटकॉइन, क्रिप्टो करेंसी, इसका राइट आंसर होगा पेपर करेंसी। देखिए फिएट मनी क्या होता है, ये कंसेप्ट इकोनॉमी का है। फिएट मनी का मतलब ये एक लीगल टेंडर यानी वैध मुद्रा। वैध मुद्रा क्या होगी, जब किसी स्टेट, किसी कंट्री की गवर्नमेंट या वहां का सेंट्रल बैंक, जिस प्रकार से भारत में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है यानी वित्त मंत्रालय, और RBI reserve bank of India हमारा सेंट्रल बैंक, केंद्रीय बैंक है, वो अगर मुद्रा जारी करते हैं के पास क्या होता है, लीगल बैंकिंग है। मतलब अगर वो नोट किसी व्यक्ति के पास है, मतलब उसको सरकार ने अश्योर किया है कि आपके पास इतना पैसा है, उसे कहा जाता है लीगल मनी, लीगल टेंडर कहते हैं। और यही होता है फिएट मनी, ठीक है, यही कंसेप्ट है। Fiat money is a government issued currency that is not backed by any such of commodity such as gold. यानी मान लीजिए जैसे गोल्ड है, आप गोल्ड लेने गए, अब उसकी रेट फिक्स थोड़ी है, सरकार ने बोला है 100 रुपए का नोट है, मतलब 100 रुपए का नोट है वो, उसमें सरकार का अश्योरेंस भी, सरकारी गारंटी भी, सरकार की बैकिंग भी है, बट ऐसा इसके अंदर गोल्ड जैसे केस के अंदर नहीं है, ठीक है। Fiat money gives central banks a greater control in the inflow as well as the outflow और कंट्रोल इन the economy. मतलब क्या है, फिएट मनी का मतलब पेपर करेंसी है और कॉइन है, पेपर करेंसी और कॉइन भी आते हैं इसमें ना, ये ध्यान रखना, सिक्के भी आते हैं हमारे, मतलब सरकार के द्वारा जो भी पेपर करेंसी या कॉइन जारी होते हैं ना, वो सारे आते हैं फिएट मनी के अंदर। ध्यान रखने की बात क्या है, इसे फिएट मनी क्यों कहा जाता है, because it can be controlled at any time at any place by the government as well as the central bank of India, central bank of country which is RBI। वो चाहे जितना प्रिंट करें उसमें कोई दिक्कत नहीं है, पर ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा प्रिंट कर दें मार्केट में इन्फ्लेशन आ जाए, ऐसा भी कुछ नहीं होगा, उससे रेगुलेट किया जाएगा, ठीक है। तो the paper money acts as a money, a legal tender because it is guaranteed by the central bank और the national government. Clear. अब ऐसा लीगल टेंडर का मतलब क्या हुआ, अब वैध मुद्रा इसका मतलब है कि अगर आपको किसी से पैसा लेना है, देना है, प्रॉपर्टी की सेल परचेज करनी है, कोई कमोडिटी खरीदना है, बेचना है, उसमें क्या होगा, उसके लिए ट्रांजेक्शन होगा, उसमें कौन सी करेंसी यूज करोगे, तो ये करेंसी यूज करोगे आप, पेपर करेंसी। इसी का मतलब है सारी बात यहाँ लिखी गई है। और ये कहाँ पर वैध होगा, so it will be valid throughout the territory of India, यानी भारत की जो भी भौगोलिक सीमाएं हैं उसके अंदर इसका यूज हम इजीली कर सकते हैं। अगला पॉइंट इसमें है कि भारत में कौन करता है, तो हमने कई बार सुन भी लिया है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, भारत सरकार का जितनी वित्त मंत्रालय है वो और RBI reserve bank of India, इन दोनों के पास अथॉरिटी है पेपर करेंसी और नोट प्रिंट करने की। अगर हम बात करें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, तो है एक कोइनेज एक्ट, सिक्का अधिनियम 1909 है, इसके तहत जो है सभी सिक्के कौन जारी करता है, भारत सरकार, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अधीन वित्त मंत्रालय, फाइनेंस मिनिस्ट्री। और एक जारी करते हैं ये 1 रुपए का नोट, कौन सा करते हैं, 1 रुपए का नोट। बाकी बचे हुए जितने भी नोट है ना वो कौन जारी करेगा, Reserve Bank of India. Clear, I hope यहां तक क्लियर होगा। अगला सवाल आपके लिए आ रहा है, which state has bagged the best state award in the fifth national water award, यानी पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार में किस राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। देखिए नाम से पता चल रहा होगा आपको, राष्ट्रीय जल पुरस्कार मींस कि वाटर कंजर्वेशन में, वाटर प्रिजर्वेशन में, वाटर हार्वेस्टिंग में किस प्रकार से वाटर को, पानी का, जल का यूज करें बेहतर से, उसी क्षेत्र में जिस स्टेट ने अच्छा परफॉर्म किया होगा उसी का अवार्ड मिलेगा। राइट आंसर होगा इसका, ना तो बिहार है, ना राजस्थान है, ना कर्नाटक है, right answer will be the option C which is Odisha. तो उड़ीसा राज्य को मिला है प्रथम पुरस्कार in the fifth national water award. ये जो अवार्ड है ना, इनकी शुरुआत होती है इन the year 2018 में होती शायद इसकी, ठीक है, लेकिन कोविड के टाइम ये नहीं दिया गया था, इन the year 2021। Clear. तो honourable union minister of Jal Shakti Shri CR Patil, देखिए हमने पढ़ा जस्ट पहले कि वर्तमान में संस्कृति एवं पर्यटन मंत्री कौन है, गजेंद्र सिंह शेखावत जी। और पिछली बार 2019 से 2024 तक टर्म में कौन थे, वो थे मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के गजेंद्र सिंह शेखावत जी, अब उन्हें मिला है पर्यटन एवं संस्कृति मंत्रालय, और CR Patil जी को मिला है मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति। ये आप नाम याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। ये हुआ है, इन्होंने इनोग्रेट किया है और विनर्स को अवार्ड दिए at the 5th national water awards at Shram Shakti Bhavan, जो कि कहां पर है? नई दिल्ली में है। श्रम शक्ति भवन है नई दिल्ली में, वहां पर ये अवार्ड दिए गए हैं। कुल 9 कैटेगरीज हैं और टोटल 38 अवार्ड्स हैं। अब देखिए जो नेशनल वाटर अवार्ड्स है ना, इसका फोकस क्या है? ऐसे लोग, ऐसी संस्थाएं जिसमें कि पंचायत जो स्तर की निकाय हैं, ग्राम पंचायत है, नगर पालिका है, नगर निगम, नगर परिषद है, इवन जो इंस्टीट्यूट्स हैं, स्कूल हैं, हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स हैं, इंडिविजुअल व्यक्ति हैं, कोई स्टेट गवर्नमेंट है, उन्होंने अगर वाटर क्षेत्र में यानी जल के क्षेत्र में अच्छे नवाचार किए हो, अच्छी बेस्ट प्रैक्टिसेस का इस्तेमाल किया हो उसके कंजर्वेशन प्रिजर्वेशन के लिए, तो क्या होगा, ये अवार्ड दिया जाएगा। भारत का विजन क्या है? सरकार का विजन है जल समृद्ध भारत, यानी भारत में स्वच्छ जल है, पेयजल है, चाहे वो सिंचाई के लिए हो या पीने योग्य हो, उसको इंश्योर करना, यही है हमारा जल समृद्ध भारत। अब कौन सा विभाग इसको इंप्लीमेंट करता है? तो मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति के अंदर एक विभाग है, department of water resources, river development and Ganga rejuvenation. इसका मतलब है कि जल संसाधन, नदी विकास एवं गंगा संरक्षण विभाग है under the ministry of Jal Shakti, और इसने अनाउंस किया है 38 विनर्स। इसमें क्या होता है, जॉइंट विनर्स भी आते हैं, मतलब ऐसा होगा ना कुछ स्टेट एक साथ अच्छे परफॉर्म कर रहा है रैंकिंग के अंदर, ठीक है, तो उनको जॉइंट मिलेगा अवार्ड। सेम बात है। कुल 9 कैटेगरीज हैं, आपको इतना ही ध्यान रखना, 9 कैटेगरीज हैं, 38 अवार्ड्स दिए गए हैं इसके अंदर, 38 विनर्स हैं, 9 कैटेगरीज हैं। कौन कौन सी है? तो best state, best district, best village panchayat, best urban local body, हम पढ़ चुके हैं, नगर पालिका, नगर निगम, बेस्ट स्कूल, ठीक है, बेस्ट स्कूल और कॉलेज, बेस्ट इंडस्ट्री है, बेस्ट वाटर यूजर एसोसिएशन, अगला है best institution apart from the school colleges, और बेस्ट सिविल सोसाइटी। जो भी हमारे सामाजिक संगठन होते हैं, अगर वो जल क्षेत्र में जल के संरक्षण के लिए, संवर्धन के लिए काम कर रहे हैं, उनको ये अवार्ड मिलने के योग्य माने जाएंगे। शुरुआत कब होती है? तो ये होती है इन the year 2018, पांचवा संस्करण है ये। अब आप सोचेंगे कि बीच में कहाँ स्किप हुआ है, तो इन the year 2021 ये स्किप हुआ था ड्यू टू कोविड-19। अगर हम बात करें विनर्स की, तो बेस्ट स्टेट यानी बेहतर राज्य और बेहतर जिले को क्या मिलता है, एक अवार्ड मिलता है, इसमें ट्रॉफी और एक साइटेशन यानी प्रशस्ति प्रमाण पत्र दिया जाता है। तो इस वर्ष क्या हुआ है, for the year 2023 national awards were launched on 13 October on Rashtriya Puraskar portal of ministry of home affairs. यानी भारत सरकार का जो गृह मंत्रालय है वहां पर एक पोर्टल, उसका पोर्टल है राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल, वहीं पर इसकी घोषणा की गई है। कौन कौन से राज्य हैं? बेस्ट स्टेट की बात करें तो ओडिशा फर्स्ट नंबर पे, दूसरे पे उत्तर प्रदेश है, तीसरे पे पुडुचेरी एंड गुजरात। अब हमने पढ़ा था 38 अवार्ड मिले हैं और मिले जॉइंट कैटेगरी के अंदर ही मिले, संयुक्त पुरस्कार मिले, तो यहाँ दिख जाएगा आपको पुडुचेरी गुजरात, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि कौन सी इंडियन टेरिटरी जिसको टॉप रैंकिंग मिली तो पुडुचेरी आएगा। स्टेट की बात करें तो ओडिशा, उत्तर प्रदेश और पुडुचेरी गुजरात, तीन स्टेट है। आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं ना, अगर उस स्टेट का एग्जाम दे रहे हैं तो आप अपने जो भी जिले हों, जिन जिले की रैंकिंग है, कोई इंस्टीट्यूट आपके स्टेट का है, कोई डिस्ट्रिक्ट का है, उसका नाम जरूर याद करिए आप, आपको स्टेट वाले एग्जाम में हेल्प करेगा। हमारी क्लास स्पेसिफिकली SSC mains के लिए चलाई जा रही है, जिसमें CGL, CPO, CHSS, Steno, MTS, railway, Delhi police, जो अलग अलग एग्जाम्स हैं उन सभी के अंदर आपको एडवांटेज मिलेगा करंट अफेयर का। और अगर हमारी क्लास अच्छी लगती है तो क्लास को लाइक भी करें, शेयर भी करें और कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव देना बिल्कुल भी ना भूलें। हमें आपका इस कमेंट बॉक्स का भी रहेगा और हम अच्छा कंटेंट लाने का प्रयास करेंगे। अगला सवाल आपके लिए इकोनॉमिक्स है फिर से, the correct sequence of following liquid assets in the decreasing order of liquidity is, यानी तरलता क्या होती है, लिक्विडिटी इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट है। तो तरलता के घटते क्रम में निम्नलिखित तरल संपत्तियों का सही क्रम क्या है? आपसे सवाल पूछा गया है कि मतलब ऐसी तरलता मतलब लिक्विडिटी, मतलब एक ऐसी चीज जिसको बाजार में जाओ तो तुरंत से उसको बेच सको, खरीद सको, ये होती है लिक्विडिटी। ठीक है, पहला ऑप्शन है डिमांड डिपॉजिट्स इन बैंक, बैंकों में मांग जमाएं आपकी। दूसरा बैंकों में सावधि यानी टर्म डिपॉजिट या टाइम डिपॉजिट। तीसरा है सेविंग डिपॉजिट यानी बैंकों में बचत जमा, जो सेविंग अकाउंट होता है हमारा, उसकी बात चल रही है। फोर्थ है करेंसी। आप खुद दिमाग लगाना इसके अंदर क्या हो सकता है। <clears throat> अभी हम बात करके निकले फिएट मनी करेंसी की। ठीक है, तो करेंसी क्या होती है, अगर आपके पास 100 रुपए का नोट है तुरंत से बेच, इससे सामान खरीद सकते हो आप और कोई व्यक्ति आपको पैसा दे सकता है। सबसे लिक्विड क्या होगा, करेंसी होगा। तो जहां आपको 4 ऑप्शन दिख रहा है फर्स्ट में उसे टिक कर लो, बाकी काट दो आप, तो ये कट जाएगा। और उसने पूछा है घटते क्रम में डिक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर है, तो सर्वाधिक कौन सा होगा, करेंसी होगा। सेकंड पे आएगा डिमांड डिपॉजिट यानी बैंक में जमा। डिमांड डिपॉजिट का मतलब क्या हुआ, जो करंट अकाउंट्स होते हैं उन्हीं को कहते हैं डिमांड डिपॉजिट, कि व्यक्ति बैंक में जाएगा, पैसा डिमांड करेगा, जब उसे नीड होगी पैसा बैंक उसे पैसा दे देगा, ये कहलाएगा डिमांड डिपॉजिट। 4 के बाद 1 आना चाहिए, तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी। थोड़ी हम ब्रीफली इसकी बात करें तो देखिए क्या है कि बैंक में दो तरह के अकाउंट होते हैं, एक तो होता है सेविंग्स, एक होता है हमारा करंट। ये थोड़ा स्टैटिक पार्ट है बट आपको हेल्प करेगा। सेविंग अकाउंट की बात करें, बचत खाता मतलब क्या है, इसमें आप कोई व्यक्ति जाएगा बैंक में अपना अकाउंट ओपन करेगा और उसके बाद क्या होगा, वो अपना पैसा डिपॉजिट कर देगा। अब इसमें क्या होता है सेविंग अकाउंट्स के अंदर कि आपको कुछ ब्याज मिलता है। ब्याज कितना मिलता है, just slighter more than the current inflation, यानी जो वर्तमान महंगाई दर है उससे थोड़ा अधिक मिलता है। इतना ये एक अप्रिशिएबल नहीं माना जाता सेविंग अकाउंट। अब लेकिन क्या है, बचत खाते से अगर पैसा विड्रॉ करना है तो उसकी लिमिटेशन होती है कि इतने पैसा ही एक बार में आप विड्रॉ कर पाओगे, इतने नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन आप कर पाओगे। ठीक है, ये होता है बचत खाते के साथ। अब करंट अकाउंट की बात करें, जो चालू खाता है, इसमें क्या होता है, ये मेनली होता है बिजनेसेस के लिए, व्यापार जो व्यक्ति करता है उसको ये एडवांटेज करता है।
इसमें क्या होता है, कोई भी लिमिट नहीं होती, किसी प्रकार की कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं होती in terms of withdrawal limit, कि आप कितना पैसा एक बार में आहरित या निकाल सकते हैं, पैसे की निकासी करते हैं, मुद्रा की निकासी करते हैं। दूसरा है नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन, कितनी बार आप इसमें करें, लेन देन करें पैसे का, कोई रोक टोक नहीं होती। लेकिन तीसरा पक्ष और इसका है, वो होता है ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी का मतलब क्या है, यदि आपके अकाउंट, किसी व्यक्ति के अकाउंट में 10,000 रुपए हैं, उसका करंट अकाउंट है, वो चाहे तो कुछ जो भी प्रेस्क्राइब्ड लिमिट होती है बैंक की, उस अकॉर्डिंग वो ओवरड्राफ्ट कर लेगा, बाद में पैसा डिपॉजिट कर देगा in the current account of concern person और concern institute. Clear? Overdraft facility मिलती है किसके अंदर, करंट अकाउंट के अंदर। अब वही हम बात करें सेविंग अकाउंट की, तो यहाँ पर इस तरह की फैसिलिटी नहीं मिलती। तीसरा आता है हमारा एक fixed demand deposit. Demand deposit क्या होता है, सिंपल सी बात है, जो करंट अकाउंट है ना, इसे बोलेंगे डिमांड डिपॉजिट। जब नीड हुई, जब जरूरत पड़ी, व्यक्ति गया बैंक, पैसा निकला है अपने घर पे, ठीक है, ये कहलाएगा डिमांड डिपॉजिट। एक अगली टर्म इसके अंदर बात करें तो वो है, वो हमारी यस रिकरिंग डिपॉजिट्स, जिसे आप आरडी कहते हैं, रिकरिंग डिपॉजिट्स। आरडी की हम बात करें, आपने कई बार नाम सुना होगा, आपके घर में भी कोई ना कोई व्यक्ति अपने आपके पेरेंट्स, भाई बहन जो है आरडी कराते होंगे। इसमें क्या होता है कि नंबर ऑफ टाइम के लिए, नंबर ऑफ पीरियड, मतलब कोई मान लीजिए कोई 5 साल, 2 साल, 10 साल, इसके लिए 7 दिन से लेकर के कई सालों तक इसका टर्म पीरियड होता है, किसका, रिकरिंग डिपॉजिट का। अब इसमें क्या होता है, देखिए आरडी के अंदर क्या होता है, मान लीजिए इसका जो मैच्योरिटी पीरियड है, ठीक है, वो है 5 साल। मतलब क्या है, 5 साल तक व्यक्ति पैसा डिपॉजिट करेगा, उस पर कुछ इंटरेस्ट मिलेगा उसे, नॉमिनल इंटरेस्ट जो होता है सरकार बैंक का। लेकिन 5 साल से पहले इसके अंदर विड्रॉ करने की परमिशन नहीं होती। अगर कोई व्यक्ति अपना पैसा निकालता है, उससे कोई ना कोई पेनल्टी देनी होगी, या फिर जो उसको एक इंटरेस्ट एक्रू होने वाला है, यानी जो भी उसको ब्याज का लाभ होने वाला है, वो लाभ वो खो देगा, उसमें भी कटौती कर दी जाएगी। तो क्या होता है, इसके अंदर होती है पेनल्टीज, पेनल्टीज और रेस्ट्रिक्शंस। अब आप बताओ ये कैसे लिक्विड हो सकता है, कैसे तरलता हो सकती है, क्योंकि इसमें फिक्स टाइम है, तो मार्केट में तो एकदम से पैसा निकाल के आप आ नहीं सकते, और लाओगे तो पैसा कटेगा, तो व्यक्ति निकालेगा ही नहीं इससे। फोर्थ टर्म आती है हमारे लिए, वो आती है टर्म डिपॉजिट। टर्म डिपॉजिट्स, ये टर्म अगर आपको याद हो गई, समझ में आ गई, तो आपके लिए क्वेश्चन सोल्व करना आसान रहेगा। टर्म डिपॉजिट कौन सी, फिक्स्ड डिपॉजिट यानी एफडी। अब मान लीजिए किसी व्यक्ति ने 2 साल के लिए एफडी कराई है, उस पर उसे ब्याज मिल रहा है 4% 5% जो मिलना है, ठीक है, एज पर the norms. अब होगा क्या, उस टर्म से पहले जो भी इसका नाम ही टर्म डिपॉजिट है, यानी सावधि जमा है, इसका मतलब क्या है, उस टर्म से पहले, एक मैच्योरिटी पीरियड से पहले कोई व्यक्ति पैसा निकालेगा तो उसे नुकसान होगा और उसे कुछ पैसा कटेगा भी सही एज ए पेनल्टी, ठीक है। ये सारी बात हमने कर ली सिंपल अलग अलग अकाउंट्स की। अब हम बात करते हैं करेंसी, इस क्वेश्चन पर आते हैं। करेंसी में बोला कि ये सबसे लिक्विड है, क्यों? क्योंकि it can be use immediately, इसको कहीं भी आप कभी भी यूज कर सकते हैं for any number of transaction, for any kind of commodity, for the purchase and sale of the any kind of commodity. ये सारी बात करेंसी की है। दूसरा ऑप्शन आपके सामने था कि demand deposit in the bank, यानी बैंकों में मांग जमाएं, ये भी लिक्विड होती है क्योंकि these can be withdraw on demand, ठीक है। अब इसमें मैंने पढ़ा था करंट अकाउंट, करंट अकाउंट क्या आता है? डिमांड डिपॉजिट में आता है। क्यों? उस पर किसी प्रकार की कोई लिमिटेशन नहीं होती, कितने नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन करो यानी लेन देन करो, कितनी बार करो, और कोई अपर लिमिट नहीं है कि इतना पैसा आप एक दिन में निकाल सकते हो। सेविंग्स में दिक्कत है कि 40,000 रुपए एक दिन में निकालोगे आप, ठीक है, लेकिन यहाँ कोई दिक्कत नहीं। जस्ट फॉर एग्जाम्पल बता रहा हूँ आपको मैं। थर्ड ऑप्शन है, तीसरा ऑप्शन था सेविंग डिपॉजिट्स इन बैंक, यानी बैंकों में बचत जमाएं। ये जमाएं कौन सी होगी? जो भी हमारी सेविंग अकाउंट्स है ना उसकी बात चल रही है। ये स्लाइटली लेस लिक्विड होते हैं, क्यों? क्योंकि they can be generally withdrawn without penalties, इसमें कोई पेनल्टी नहीं लगती है। बिल्कुल आपका बचत खाता है उसमें कोई पेनल्टी लगती है कि आपको इतना बार एटीएम कार्ड यूज करते हो, डेबिट कार्ड यूज करते हो, कोई दिक्कत आती है? नहीं आती, तो कोई पेनल्टी नहीं होती। बट कुछ इसमें limitations, there are some restrictions और limit on the operation of this account in terms of number और अमाउंट ऑफ ट्रांजेक्शन, यानी एक बार में इतना ही पैसा आप विड्रॉ कर सकते हैं या एक महीने में इतना ही ट्रांजेक्शन आप कर पाएंगे, ये लिमिट होती है इसके अंदर सेविंग अकाउंट्स के अंदर। फोर्थ है टाइम डिपॉजिट, हम पढ़ चुके हैं, ये सबसे लीस्ट लिक्विड होगा। अगर इसका मैच्योरिटी डेट आप अचीव नहीं करते हैं, वहां तक नहीं पहुंचते हैं, अगर उससे पहले पैसा निकालेंगे तो पेनल्टी भी लगाई जाएगी, या आपको जो भी उस पर एक इंटरेस्ट यानी लाभ मिलने वाला था, एक्रूड होने वाला था, जो इंटरेस्ट अर्न होता, उसमें भी आपको कटौती देखने को मिलेगी। क्लियर? I hope यहाँ तक बिल्कुल सिंपल कॉन्सेप्ट था, क्लियर हो गया होगा आपको। चलते हैं अगले प्रश्न पर जो कि है which of the following features of the Indian constitution is not sourced from Canada. देखिए सवाल इसलिए पूछा गया है, अभी रिसेंटली क्या हुआ है, लास्ट ईयर में हरदीप सिंह निज्जर जो कि खालिस्तानी मूवमेंट के लीडर थे, प्रोमिनेंट लीडर थे, उनका शूट आउट हुआ था, उनको गोली मार दी गई थी। अब उसके बाद क्या होता है कि कनाडा ने ब्लेम किया, कैनेडियन गवर्नमेंट ने ब्लेम किया कि भारत सरकार के लोग इस पर इन्वॉल्व है, भारत की जो हाई कमीशन है कनाडा के अंदर वो भी इसके अंदर कहीं ना कहीं इन्वॉल्व है, ठीक है, ये तो उन्होंने बोल दिया। अब सरकार ने माना, सरकार ने बोला, भारत की ओर से बोला गया कि आप हमें एविडेंस तो दो, ठीक है, तो उन्होंने एविडेंस दिए नहीं। इसलिए हमारे प्रश्न वो ज्यादा काम का नहीं, काम का है कि हमने कनाडा से हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन कौन से फीचर्स लिए हैं। तो पहला ऑप्शन आपके सामने है, आपसे पूछे कौन सी नहीं ली गई है, मतलब which of the following features has not been sourced from the Canadian constitution in our Indian constitution. तो पहला है vesting of residuary power in centre, बिल्कुल ये लिया गया है। अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना। देखिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या है, तीन कैटेगरीज हैं सब्जेक्ट की। पहला है कॉन्करेंट लिस्ट, पहला यूनियन लिस्ट है, दूसरा है कॉन्करेंट लिस्ट, तीसरा स्टेट लिस्ट, यानी संघ सूची, समवर्ती सूची, राज्य सूची। अगर तीनों विषय में, तीनों लिस्ट में कोई सब्जेक्ट मेंशन नहीं है, अवशिष्ट शक्तियां किसके पास होगी? केंद्र के पास होगी, मींस पार्लियामेंट के पास होगी। तो बिल्कुल पहला ऑप्शन हमारा सही है। Appointment of the governor by the centre, कि केंद्र द्वारा राज्यपाल की नियुक्ति की जाएगी, ये भी प्रावधान में कहां से मिला है? कनाडा से। तीसरा मिला हमें एक प्रावधान और, जिसमें कहा गया strong federation with the strong centre, यानी संघीय व्यवस्था जिसमें केंद्र के पास अधिक शक्तियां, ये भी कनाडा से लिया है, वो इसमें मेंशन नहीं है। तीसरा है advisory jurisdiction of the Supreme Court, यानी सर्वोच्च न्यायालय का सलाहकार क्षेत्राधिकार, यानी under article 143 the Supreme Court can render the advice to the government, majorly honourable President of India, यानी जब सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट जब जब चाहेगी तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा एक हमें सलाह दी जाएगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। फोर्थ है joint sitting of the two houses of the parliament, ये इनकरेक्ट आंसर है, इनकरेक्ट ऑप्शन है। क्यों? क्योंकि जो दो सदन है हमारे, राज्यसभा लोकसभा, इनके संयुक्त सभा का या संयुक्त अधिवेशन का, संयुक्त बैठक का प्रावधान किस कहां से लिया गया? ये लिया हमने ऑस्ट्रेलिया से, अंडर the article 108, अनुच्छेद 108 के तहत इसका प्रावधान है। थोड़ी ब्रीफली बात करते हैं इसकी कि federation with strong centre Canada से हमने क्या लिया है कि संघीय व्यवस्था हो जिसमें कि केंद्र और राज्य सरकार चलाएंगे, बाइकैमरलिज्म होगा। बाइकैमरलिज्म जो हमारी द्विसदनीय व्यवस्था वो तो हमने यूके से ली, बट यहाँ बात की जा रही है संघीय व्यवस्था with the strong centre. Residuary power lies with the centre, यानी जो अवशिष्ट शक्तियां हैं जिनका उल्लेख तीनों सूचियों में, समवर्ती सूची, राज्य सूची और संघ सूची में उल्लेख नहीं, इस पर जो कानून बनेगा कौन बनाएगा? It will be decided by the government of India और the central government. अगला है appointment of the governors, state governors by the centre, यानी केंद्र के द्वारा राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति होगी, बिल्कुल होगी, हम देखते भी हैं, वो हमने कनाडा से लिया है। फोर्थ है advisory jurisdiction of the Supreme Court, यानी सुप्रीम कोर्ट की सलाहकार शक्तियां, ये भी हमने कहा से सलाहकार क्षेत्राधिकार है, ये भी कनाडा से लिया है। चार, अगर हम बात करें इस वाले पार्ट की, रेजिडुअरी पावर की, आर्टिकल 248 कहता है the parliament has the sole power to make laws regarding any item not mentioned in the union list. वही बात कर ली हमने। अवशिष्ट शक्तियां वो होती है, मान लीजिए जैसे कि तीनों सूची है, राज्य सूची में बोला गया कि इन विषयों पर राज्य सरकार कानून बनाएगी, तो राज्य सरकार ऑथोराइज्ड है, स्टेट गवर्नमेंट और ऑथोराइज्ड। अगर हम बात करें कॉन्करेंट लिस्ट की, there are certain items which have been listed in the concurrent list on which state government as well as the central government can make laws और एक्ट। ठीक है, तीसरा पार्ट है यूनियन लिस्ट का, means the sole authority of making laws on the items listed in the union list are <clears throat> lies with the central government only. एक ऑप्शन था आर्टिकल 143, यानी सुप्रीम कोर्ट की सलाहकार क्षेत्राधिकार, मतलब क्या है, सुप्रीम कोर्ट जो है क्या करेगा, गवर्नमेंट को सलाह देगा in terms of any subject. वही हम बात करें, एक जो अंतिम ऑप्शन था कि हमने ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया है, हमने लिए है ये चीजें, freedom of trade and commerce within the country, मतलब भारत में जो व्यापार और वाणिज्य होगा, चाहे बिटवीन the state हो या ठीक है, विद इन the country कौन करेगा, ये लिया हमने ऑस्ट्रेलिया से। दूसरा हमने लिया है कि provisions of the concurrent list, <clears throat> जो समवर्ती सूची है हमारी कॉन्करेंट लिस्ट, जिसमें कि ऐसे विषय का उल्लेख है जिस पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार कानून बना सकती है, नियम बना सकती है, वो हमने कहां से लिया है, वो लिया ऑस्ट्रेलिया से। अगला मिलता है हमें ज्वाइंट सिटिंग का प्रावधान, यानी संयुक्त बैठक का। ये आता है अंडर the article 108, अनुच्छेद 108 के तहत प्रावधान है कि किसी परिस्थिति के अंदर यदि आवश्यक है तो संसद के दोनों सदन जो है ज्वाइंट सिटिंग के अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। अब मुद्दे की बात यह है, आज तक जो है since the adoption of constitution हमने सिर्फ 3 बार ही ज्वाइंट सिटिंग ऑर्गेनाइज की है, 3 times only, 3 times joint sitting since 1950 से लेकर के अभी तक हमने सिर्फ 3 बार ही ऐसा इवेंट देखा है जहां पर संसद के दोनों सदनों की ज्वाइंट सिटिंग या संयुक्त बैठक ऑर्गेनाइज की गई हो। क्लियर? ये भी फैक्ट आपके लिए बहुत काम का है, इसे याद रखिएगा आप। आपसे पूछने इससे हो सकता है आपसे पूछा जाए, ठीक है, अगर पूछा जाए तो ध्यान रखना सिर्फ 3 बार ऐसा हुआ है कि हमने संसद के दोनों सदनों की ज्वाइंट सिटिंग को होते हुए देखा है। क्लियर? ऑस्ट्रेलिया से क्या लिया है ये आप पढ़ चुके हैं, हमने लिया एक तो कॉन्करेंट लिस्ट ली है, समवर्ती सूची, एक हमने लिया है इंटर स्टेट ट्रेड यानी भारत के अंदर जो दो राज्य व्यापार करेंगे उसका प्रावधान, और तीसरा लिया है ज्वाइंट सिटिंग, ज्वाइंट यानी संयुक्त बैठक का। I guess यहां तक आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगला प्रश्न, which state government has announced to rename its state skills development university to the Ratan Tata Maharashtra. तो ऑप्शन ही आंसर ही मिल गया आपको, Ratan Tata state skill development university. मतलब किस राज्य सरकार ने अपने राज्य कौशल विकास विश्वविद्यालय का नाम बदलकर रतन टाटा जी के नाम पर करने का प्रावधान करने का डिसीजन लिया है। तो ये तो मिटा देते हैं आपके लिए ताकि आप इसको देख ना पाओ। ठीक है, अब आपने देख ही लिया तो क्या ही करें इसका, अगर आप इसको प्रैक्टिस करेंगे तो आपको मिल जाएगा आंसर। तो राइट आंसर होगा महाराष्ट्र। ठीक है, आप सभी जानते हैं कि रतन टाटा जी को क्या हुआ है, 2023 का एक उद्योग रत्न अवार्ड मिला था by the state of Maharashtra. उन्होंने उसका भी नाम बदल दिया है कि हम ऐसा कुछ करेंगे। उद्योग रत्न अवार्ड है महाराष्ट्र का, उसका नाम बदल दिया है रतन टाटा उद्योग रत्न अवार्ड, जो कि 2023 के अंदर पहले रिसीवेंट, पहले प्राप्तकर्ता भी रतन टाटा जी थे। हम बात करें इस न्यूज के बारे में तो महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने बोला है कि वो अपने राज्य की Maharashtra state skill development university यानी राज्य कौशल विकास विश्वविद्यालय का नाम बदलकर करने वाले रतन टाटा महाराष्ट्र राज्य कौशल विकास विश्वविद्यालय। अच्छी बात है, अगर इतने बड़े फिलैंथ्रोपिस्ट है जिन्होंने इतना बड़ा सोशल वर्क किया हो, CSR के तहत पैसा दिया हो, तो उनके सम्मान के लिए कुछ करना भी चाहिए। और महाराष्ट्र गवर्नमेंट वही गवर्नमेंट है जिन्होंने डिमांड भी की है कि रतन टाटा जी को पोस्ट मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया जाए। क्लियर?
हमारे लिए काम का एक फैक्ट यहाँ से कि टाटा सन्स के चेयरमैन कौन है, तो वो है एन चंद्रशेखरन जी। क्लियर। हम बात करते हैं अगले प्रश्न की, जो है which state government has announced partnership with the Asian Development Bank for rejuvenation of wetland, यानी आर्द्र भूमि के विकास के लिए, उनके पुनरुत्थान के लिए, पुनरुद्धार के लिए क्या हुआ है, कायाकल्प के लिए किस स्टेट गवर्नमेंट यानी किस राज्य सरकार ने एशियन डेवलपमेंट एशियाई विकास बैंक के साथ एक समझौता साझेदारी घोषणा की है। ठीक है, तो ये है हमारा स्टेट ऑफ असम। असम के अंदर जो वेटलैंड है ना, इन्हें बोलते हैं बील कहा जाता है। क्या कहते हैं? बील। जैसे वहां की झील को बोलते हैं दीपोर बील झील है एक। ठीक है, जो वेटलैंड इकोसिस्टम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, वाटर कंजर्वेशन के लिए, फ्लड मिटिगेशन के लिए, वहाँ के जो वन्य जीव हैं, इकोलॉजिकल, ठीक है, इकोलॉजी को मेंटेन करने के लिए एक अच्छा माना जाता है वेटलैंड्स। एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ पार्टनर करके असम गवर्नमेंट 129 बील्स यानी वेटलैंड है उनको उनके कायाकल्प करेगी, उनका जीर्णोद्धार कराएगी। अब इसे ऑब्जेक्टिव क्या होगा, टू मिटिगेट फ्लड्स। जब भी वेटलैंड का मतलब क्या होता है, आर्द्र भूमि, यानी ऐसी भूमि जहां पर क्या हो, तल भाग भी और जल पानी से उसे घेर रखा हो, वहां पर जलीय पौधे भी उगाते हैं। तो it will help in boosting fish production, जो मछली उत्पादन है, मत्स्य उत्पादन है, उसको बढ़ावा मिलेगा, जो बाढ़ है उसको भी नियंत्रित करेगा। कुल कॉस्ट कितनी है, लगभग 800 करोड़ के आसपास, 796.88 करोड़, और 80% फंडिंग है वो एशियन डेवलपमेंट बैंक देगा, एडीबी। अब आपको बताना है कि एडीबी जो है ना, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ये कई बार हम पढ़ चुके हैं। एडीबी का हेडक्वार्टर आप बताइएगा, आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, हम कई बार पढ़ चुके हैं तो अब मैं नहीं बताने वाला हूँ ये। और इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर होगा it will the project will involve dredging and deepening of river channels. जो भी नदियां हैं, नदियों का जो क्षेत्र है, नदी का बहाव क्षेत्र है, उसमें ड्रेजिंग मतलब उसकी डीसिल्टिंग करना, तो उसकी खुदाई भी करना और वहां से जो भी सिल्ट है यानी अवसाद है उनको बाहर निकालना, ये काम होगा इसके अंदर। Which will improve the water flow, जल का प्रवाह अच्छा होगा ताकि उससे बाढ़ नहीं आएगी। ठीक है, अगर नदी धीरे धीरे क्या होता है, जब नदियां पानी के साथ क्या लाती है, अवसाद सेडिमेंटेशन लेकर आती है, अगर उस अवसाद समय पर नहीं निकाला जाए तो नदी का जल स्तर बढ़ेगा और आसपास क्षेत्र जो है उनमें फ्लड आने की संभावना बढ़ जाती है। ये भी एक मेजर कॉज रहता है सेडिमेंटेशन। इसी के लिए डीसिल्टिंग और ड्रेजिंग करी जाएगी। और फिश माइग्रेशन, अगर मान लीजिए बाढ़ आती है तो क्या होगा, फिश इस एक एरिया से दूसरे एरिया में चल जाती है, वो भी दुखेगा। डीसिल्टिंग, डीवीडिंग और कंस्ट्रक्शन ऑफ वाटर पोल्स ये भी किए जाएंगे इसके अंदर। अब बील्स की हम बात करें वेटलैंड की, बील्स कहा जाता है आर्द्र भूमि को in the state of Assam. ये क्या काम करती है, they plays a crucial role in hydrological regulation including flood control, ground water recharge as well as erosion prevention. अगर मान लो सिंपल सी बात है, किसी एरिया में पेड़ पौधों की संख्या अधिक है तो क्या होगा, वहां पर मृदा कटाव, सोइल इरोजन भी नहीं होगा और क्या होगा, फ्लड भी कम आएंगे। वही बात यहाँ बोली गई है, जिससे क्या इसका एडवांटेज होगा, स्टेट को भी होगा और एज वेल एज the जो वहाँ के फिशरीज फिशरी सेक्टर के अंदर काम करने वाले किसान हैं उनको भी लाभ मिलेगा। अगला प्रश्न, the first ever Kho Kho world cup will be held in which of the following state in year 2025? तो राइट आंसर होगा इसका नई दिल्ली। पहली बार ऐसा हो रहा है कि खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया ने पहली बार जो है महाराष्ट्र के अंदर अपना अगले साल होने वाला खो खो वर्ल्ड कप का पहला लोगो और पहला एक टैगलाइन भी रिलीज किया। टैगलाइन तो क्या है, the world goes kho, इसका टैगलाइन है, याद रखिएगा आप, hashtag the world goes kho इसका टैगलाइन है। और किसने किया है, खो खो फेडरेशन ऑफ इंडिया, जो कि कहां पर है, नई दिल्ली के अंदर स्थित है। खो खो हमारा पारंपरिक खेल भी है। ये कब होगा, नई दिल्ली में होगा, 13 से लेकर के 19 जनवरी को इंदिरा गांधी स्टेडियम जो कि नई दिल्ली के अंदर है। याद रखिएगा 13 से 19 जनवरी नई दिल्ली के अंदर इंदिरा गांधी स्टेडियम के अंदर खो खो वर्ल्ड कप होने वाला पहला। और जब ये अनाउंसमेंट हुआ ना, इस समय का एक गेम हुआ महाराष्ट्र के बीच में और शेष भारत, यानी Maharashtra as well as the rest of India, इसमें महाराष्ट्र ने ये इनॉग्रल इवेंट के अंदर गेम भी जीत लिया। हमारे लिए काम का प्रश्न यहाँ से बनता है, खो खो फेडरेशन यानी खो खो भारतीय खो खो संघ के अध्यक्ष कौन है, वो है श्री सुधांशु मित्तल। कौन है? श्री सुधांशु मित्तल जी हमारे कौन है? He is the president of Kho Kho federation of India. Clear? इसमें क्या होगा, कुल 24 देश भाग लेंगे और एक टीम में लगभग मतलब और हर इवेंट के अंदर 16 टीमें भाग लेंगी, महिलाओं पुरुष दोनों के लिए किया जाएगा ये इवेंट का। कुछ न्यूज की हम बात करते हैं, लीजेंड्स लीग क्रिकेट। इसमें क्या होता है कि क्रिकेट का ऐसा इवेंट जिसमें कि जो रिटायर्ड स्पोर्ट्स प्लेयर हैं वो इसके अंदर भाग लेते हैं। ये कहाँ हुआ है, ये न्यूज इसलिए हमारे काम की है क्योंकि श्रीनगर के अंदर इसका फाइनल हुआ है। कहाँ पर हुआ है? श्रीनगर के अंदर फाइनल हुआ है। और इसमें गए जम्मू कश्मीर के LG lieutenant governor Manoj Sinha ji भी गए। उन्होंने दोनों टीम के प्लेयर से बातचीत भी की। कहाँ पर हुआ था? श्रीनगर के बख्शी स्टेडियम में। आपके लिए काम की बात इतनी सी है, लेजेंड्स लीग क्रिकेट 2024 का फाइनल कहाँ हुआ था? तो वह श्रीनगर के बख्शी स्टेडियम में। LG Sinha साहब भी गए थे। और जीता किसने? ये जीता है सदर्न सुपरस्टार। किसको हराया है? तो इन्होंने हराया है कोणार्क सूर्यास। कोणार्क उड़ीसा की टीम को हराया है, कोणार्क सूर्यास को। जीता किसने? Southern superstars in the super over. Second हम बात करें बैटल ऑफ वालोंग की, यानी वालोंग का युद्ध हुआ था, वालोंग की लड़ाई हुई थी in the year 1962 in the when China and India were fighting a war. 1962 के अंदर क्या हुआ, भारत चीन का युद्ध होता है, उसी के समय एक प्लेस है वालोंग, वहां पर युद्ध होता है जिसमें लगभग 27 दिन का युद्ध था, जिसमें कि भारत की ओर से लगभग 800 सैनिकों ने कम से कम भी 4000 से अधिक चीनी जो सिपाही थे, लड़ाके थे, उनको रोके रखा। तो कहीं ना कहीं शोकेस करता है कि हमारी स्ट्रेंथ, हमारा वेलर, हमारा विगर कि भारतीय सैनिक इतने अप्रिसिएबल क्यों है। ठीक है, तो लगभग 27 दिन तक जो है चैलेंजिंग टेरेन हमारा किबीथू, वालोंग और नामतीत्री।
नामती ट्राई जंक्शन है, ये इसे बोलते हैं टाइगर्स माउथ। एक प्लेस है टाइगर्स माउथ, दूसरा नाम है टाइगर्स माउथ, जहां पर किबिथू, वालोंग और नामती एक ट्राई जंक्शन है, यानी तीन प्लेसेस आपस में मिलते हैं। जिस प्रकार डोकलाम है भारत, सिक्किम में, तिब्बत में और चाइना के अंदर, उसी प्रकार से ये ट्राई जंक्शन है किबिथू, वालोंग और नामती, ठीक है। यहाँ पर ये युद्ध हुआ था और भारत की ओर से सिपाहियों ने, भारत के सैनिकों ने बड़ा जज्बा दिखाया और 27 दिन तक जो चाइनीज आर्मी उसको आगे मार्च करने से रोका था, ठीक है। अब होगा क्या यहाँ पर 14 नवंबर, ठीक है, 14 नवंबर को मनाते हैं वालोंग डे, और इसी को सेलिब्रेट करने के लिए भारत की ओर से वालोंग वॉर मेमोरियल बनाया जाएगा, साथ ही साथ शौर्य स्थल बनाया जाएगा। कहां पर? लामा स्पर के अंदर, लामा स्पुर के अंदर। क्लियर? इतनी काम की बात आपके लिए। हम क्या मना रहे हैं? 62nd anniversary, क्योंकि 1962 के अंदर वॉर हुआ था, अभी चल रहा है 2024, तो 62 साल, इसको 62 पर 62 ईयर्स हो जाते हैं, और इसीलिए हम सेलिब्रेट कर रहे हैं Walong war, battle of Walong. अब अगली न्यूज आ रही है दिया मिर्जा के बारे में। इन्हें क्या अपॉइंट किया गया है? Dia Mirza has been appointed as the jury at the all living things environmental film festival, alt environment film festival ALTEF के लिए इनको जूरी के अंदर नॉमिनेट किया है। कब से कब होगा? 22 नवंबर से 8 दिसंबर के बीच में होगा। कुल 72 फिल्म शोकेस की जाएगी, जिनका ऑब्जेक्टिव क्या होगा? To highlight the critical environmental issue, जो भी हमारे महत्वपूर्ण जो पर्यावरणीय चुनौतियां हैं, जैसे क्लाइमेट चेंज है, ग्लोबल वार्मिंग है, ठीक है, इनके बारे में अलग अलग विषयों पर मूवीज हैं, उनको शोकेस किया जाएगा और उसी में से 38 मूवीज हैं वो भारत की ओर से प्रीमियर की जाएगी। क्लियर? एक न्यूज आ रही है सैमसंग के प्लांट से, तमिलनाडु से। न्यूज के लिए हाईलाइट है right to form a union, यानी संगठन बनाने की शक्ति। देखिए होता क्या है, सैमसंग का श्री पेरम्बदूर के अंदर प्लांट है, वहां पर जो वर्कर्स है वो डिमांड कर रहे हैं that we want to register our trade union that so that we can bargain for the better employment opportunities. मतलब क्या है, वहां के जो वर्कर्स हैं, श्रमिक हैं, वो चाह रहे हैं कि एक उनका बने यूनियन बने, जिससे कि वो मैनेजमेंट के साथ अच्छे से बार्गेन कर पाए for the better work environment as well as the employment. ठीक है, अब इसमें हो क्या रहा है कि सैमसंग का बोलना है हमारे लिए काम की बात क्यों, ये हमारे लिए काम की बात है आर्टिकल 19। क्या है आर्टिकल, इसलिए इसको हम पढ़ रहे हैं। आर्टिकल 19 है, दूसरा है आर्टिकल 43A, 43 का है, 43A क्यों है हम आगे देखते हैं। हमने बात कर ली राइट टू फॉर्म यूनियन में संगठन बनाने की, संघ बनाने की शक्ति या अधिकार हम बात करिए, हमारा फंडामेंटल राइट है under the Indian constitution, under the specifically under article 19 as well as the 43A। हम आगे पढ़ेंगे क्या है इसके अंदर। ठीक है, तो होता क्या है, सैमसंग का बोलना है कि जब आप बना रहे हो उसके अंदर कम से कम ये तो मत लिखो कि सैमसंग इंडिया वर्कर्स यूनियन, ये हमारा सैमसंग का नाम क्यों ले रहे हो आप, बनाना बनाओ कोई दिक्कत नहीं, और ये सैमसंग कंपनी इसका अपोज भी कर रही है। अगर हम बात करें आर्टिकल 19(1)(c) की, अनुच्छेद 19(1)(c की। ये क्या कहता है? It authorizes और it gives a fundamental right to every citizen to form a union for their cause, यानी कुछ व्यक्ति मिलकर एक संगठन बना सकते हैं उनके, ये उनका एक मूल अधिकार होगा। दूसरा आर्टिकल है आर्टिकल 43A, अनुच्छेद 43 है। ये क्या करता है? It empowered और it laid down certain provisions for the under the directive principle of state policy, यानी जो राज्य के नीति निदेशक तत्व हैं उसमें प्रावधान है कि the constitution of India empower the state to make such laws for the engagement of workers in the management of a firm, यानी किसी भी संस्था के प्रबंधन में वहां के श्रमिक हैं उनकी भागीदारी को बढ़ाने के लिए सरकार प्रयास करेगी। ये काम ये किसके अंदर मेंशन्ड है? It is mentioned in the article 43A। ठीक है, सही ये बात नहीं हुई है। It empowers the state to enact and implement laws that encourage the workers to take part in the management। ये बात सिंपल सी बात। तो हमारे लिए काम की बात क्या थी? अनुच्छेद 19(1)(c) और आर्टिकल 43A इस न्यूज। वो थोड़ा आपके लिए हो जाएगा, श्री पेरम्बदूर तमिलनाडु के अंदर सैमसंग का एक प्लांट है। ठीक है, अब गवर्नमेंट ने क्या बोला? गवर्नमेंट ने एक वर्कमैन कमेटी बना दी है और साथ साथ पुलिस को भी बोल दिया कि आप इनको हटाओ यहाँ से। अच्छा, एक न्यूज आ रही है IR से, फाइव आईज अलायंस। हमने कुछ देर पहले पढ़ा है कनाडा का इश्यू कि हरदीप सिंह जो एक निज्जर थे, हरदीप सिंह निज्जर, वो खालिस्तानी मूवमेंट के प्रोपोनेंट थे इन कनाडा, उनकी डेथ होती है। उसके बाद क्या होता है, फाइव आईज अलायंस ग्रुप है जिसमें कुल पांच देश हैं, ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड, इस तरह के देश है, यूएस, कनाडा और यूके। ठीक है, इनका बोलना था, कनाडा ने बोला कि हमारे फाइव आईज अलायंस ने ऐसा माना है कि कहीं ना कहीं इंडिया का भी इसके अंदर इनपुट रहा है क्योंकि वो कनाडा के नागरिक थे। अब बेसिकली देखा जाए तो एक पॉलिटिकल एजेंडा है क्योंकि उनको खालिस्तानी जो मतलब मूवमेंट लोग इन्वॉल्व हैं या भारत के जो भारतीय मूल के नागरिक कनाडा में रहते हैं उनका वोट बैंक भी है जस्टिन ट्रूडो का, और उनकी पार्टी इतनी मेजोरिटी जीत भी नहीं पाई है, तो कहीं ना कहीं जो इस मतलब जो सिख समुदाय के लोग हैं वो उनको सपोर्ट भी करते हैं, तो कहीं ना कहीं ये उस तरह का एक पॉलिटिकल गेम है। बट हमारे लिए काम की बात है फाइव आईज अलायंस। ये क्या है? अब सिंपल दिख रहा है पांच आंखें, पांच आंखें मतलब क्या है कि आप जैसे आप खड़े हो और आप पे पांच लोग देख रहे हैं, वो है फाइव आईज। ठीक है, अब कौन देख रहा है, इसका मतलब क्या है? इंफॉर्मेशन शेयरिंग करना, इंफॉर्मेशन शेयर करना, यानी to share intelligence information the five companies formed a group which is known as Five Eyes Alliance. Australia, Canada, New Zealand, UK और यूएस। ये कब बना था? वर्ल्ड वॉर हुआ था 1945 के बाद। उसमें क्या हुआ, यूएस और यूके ने एक ग्रुप बनाया कि उनके पास ऐसा मैकेनिज्म डेवलप करेंगे जिससे कि इंफॉर्मेशन को शेयर कर सके for the better age in ongoing world war. ठीक है, ये होता है। धीरे धीरे क्या होता है कि इसमें <clears throat> आगे चलकर पहले यूके यूएस थे, बाद में न्यूजीलैंड जुड़ेगा, कनाडा भी आएगा, बाद में ऑस्ट्रेलिया भी आएगा, ये बन जाएगा Five Eyes Alliance. Five Eyes Alliance. दो ग्रुप और हैं, एक है नाइन आईज अलायंस और एक है 14 आईज अलायंस, यानी 9 देशों का समूह जिसमें 4-5 देश, तो ये 4 कौन आ जाएंगे, नीदरलैंड, डेनमार्क, फ्रांस और नॉर्वे, ये कहलाएगा 9 आइज अलायंस। एक 14 वाला आ जाएगा तो 5 4 9 तो ये हो गए, 5 नए देश जोड़ लो इसके अंदर, कौन कौन से, बेल्जियम, इटली, जर्मनी, स्पेन और स्वीडन, ये कहलाएगा 14 आइज अलायंस। सिंपल है। तो आपके लिए काम के बाद 5 आइज अलायंस है, क्यों? क्योंकि उन्होंने भारत के लिए स्टेटमेंट दिया है। एक कांदा एक्सप्रेस चल रही है, कांदा मतलब प्याज, ऑनियन, ये कहां से कहां चलाई जाएगी? तो देखिए मिनिस्ट्री का ऐसा कहना, गवर्नमेंट ने ऐसा बोला है कि कांदा एक्सप्रेस चलेगी फ्रॉम नासिक टू नई दिल्ली। अभी क्या फेस्टिव सीजन आने वाला है, दीपावली आने वाली है, उसके पहले क्या डिमांड बढ़ेगी मार्केट में, हमारे पास अगर प्याज ऑनियन का स्टॉक कम है तो बढ़ाना होगा, सप्लाई बढ़ानी होगी, तो उसके लिए क्या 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 किया जाएगा, नासिक से दिल्ली की ओर एक ट्रेन आएगी बिफोर the Diwali. और ऐसा सिर्फ दिल्ली तक नहीं होगा, बाकी अलग सिटीज हैं, लखनऊ है, वाराणसी है और अलग अलग शहर है, वहां तक भी ये ट्रेन चलाई जाएगी इस प्रकार से, special train for the onion supply. अगली न्यूज आ रही स्पोर्ट्स से, आईसीसी के men's player of the month कौन चुने गए सितंबर में? तो श्रीलंका के खिलाड़ी हैं कमिंदु मेंडिस, और महिलाओं की टीम की बात करें तो इंग्लैंड की है टैमी ब्यूमोंट। आईसीसी ने क्या किया, एक नवाचार किया है कि हर मंथ पर मंथ क्या होता है कि एक ICC player of the month का अवार्ड देते हैं। इस बार श्रीलंका के हैं कमिंदु मेंडिस और सितंबर के लिए, और टैमी ब्यूमोंट है इंग्लैंड की फीमेल कैटेगरी के अंदर। एक अपॉइंटमेंट आ रही एल सत्या श्रीनिवास के बारे में, ये क्या है, एक पोर्टल है गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस, इसके बनाए गए सीईओ। इनके पास एडिशनल चार्ज क्या है, तो he is the additional secretary in the department of commerce, जो हमारा वाणिज्य विभाग है उसके एडिशनल सेक्रेटरी यानी सहायक सचिव भी है, अतिरिक्त सचिव भी है, एडिशनल सेक्रेटरी भी है, और इनको हाल ही में अपॉइंट किया गया as the CEO of the government e market place. Government e market place GeM जो पोर्टल है ना, ये क्या करता है बेसिकली एक प्रकार भारत का सरकार के लिए पब्लिक प्रोक्योरमेंट पोर्टल, यानी ऐसा प्लेस जहां पर भारत सरकार की, राज्य सरकार के सभी मंत्रालय, विभाग और अन्य पीएसयू हैं, वो यहाँ से प्रोक्योर करेंगे through any kind of bidding और ई प्रोक्योरमेंट प्रोसेस। आपसे पता पड़ रहा है प्रोक्योरमेंट नहीं खरीदना, तो जितने भी विभिन्न मंत्रालय, सरकारी विभाग हैं, केंद्र और राज्य सरकारों के, और साथ ही साथ जो हमारे पीएसयूज हैं और उनसे जुड़े अन्य विभाग हैं, वो क्या करेंगे, इस पोर्टल के माध्यम से सामान परचेस करेंगे। कब लॉन्च हुआ था? ये हुआ था अगस्त 2016 के अंदर by the ministry of commerce and industry, यानी वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। जेम पोर्टल का काम क्या होगा? इसका काम होगा एफिशिएंसी लाना, ट्रांसपेरेंसी लाना और स्पीड लाना इन the public procurement. जो भी आवश्यक चीजें सरकार के लिए रिक्वायरमेंट होती है उनको खरीदना मार्केट से बेहतर प्राइस पे एफिशिएंटली, ये काम किसका है? जेम पोर्टल का। और क्या करेगा, it will provide multiple modes of procurement, यानी बहुत सारे तरीके होंगे जिनसे कि प्रोक्योर कर पाएंगे, जैसे ई ऑक्शन है, ई बिडिंग है, डायरेक्ट रिवर्स ऑक्शन से, ठीक है। अब इसमें क्या है, it mandatorily procures the ministries are Ministry has ordered to mandatorily procure from the portal. तो विभिन्न अगर मंत्रालय विभाग है ना, उनको साफ साफ बोल दिया गया है आपको सामान खरीदना आपका एसेंशियल गुड्स का, तो कहाँ से खरीदोगे, जेम पोर्टल से। इससे क्या होगा, जो हमारा लोकल मार्केट है उसको भी कहीं ना कहीं बूस्ट मिलेगा, एडवांटेज मिलेगा। इसमें क्या होगा, एफिशिएंट प्राइस डिस्कवरी। अगर अलग अलग बीडर्स आएंगे, अलग अलग लोग अपने अलग अलग कंपनीज जो फर्म में बोली लगाएगी, तो हमारे पास हमारे सरकार के लिए जो बेस्ट बिड होगी उसको हम चूज करेंगे, जिस सरकार को भी एक एडवांटेज होगा, रेवेन्यू शेयरिंग, रेवेन्यू अच्छा हम इंश्योर कर पाएंगे। आपके लिए तीन सवाल है, इनको हम अगली क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। पहला सवाल है एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स कौन रिलीज करता है। दूसरा है इंडिया की ओर से कनाडा में हाई कमिश्नर कौन है, ये हम इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। एक तो कनाडा का हमने देखा, कनाडा से हमने संविधान में क्या लिया है। दूसरा हमारे लिए काम की बात ये है फाइव आईज अलायंस। तीसरा है भारत की ओर से कनाडा के लिए उच्च आयुक्त कौन है, क्यों, क्योंकि काफी न्यूज में रह रहा है ये। तीसरा है international day for the eradication of poverty is celebrate on which day, यानी अंतरराष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन के लिए अंतरराष्ट्रीय दिवस हम कब मनाते हैं, ये तीन प्रश्न है। देखिए आज का टाइम भी हो चुका है, आज का लेक्चर ही समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक आप पढ़ते रहिए अपने एंड पर, इन क्वेश्चन का आंसर ढूंढने का प्रयास करिएगा, बाकी हम इसको डिस्कस कर लेंगे। और अगर हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक करें और क्लास को शेयर भी करें। Thank you so much for joining with us. मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक बी कॉन्फिडेंट, बी इंडस्ट्रियस।